वुमेन्स आईपीएल का सेकेंड एडिशन स्टार्ट होगा ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2024 से दोस्तों, और इस वीडियो में हम लोग Gujarat Giants के बारे में डिस्कस करेंगे इन डेप्थ। यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करूँगा दोस्तों, आपको अगर Gujarat Giants के ऊपर इंटरेस्ट है, मतलब आप गुजरात के फैन हो तो ज़रूर वीडियो देखो। अगर आप Dream11 में खेलते हो तो, तो आपको ये वीडियो ना मस्ट पिक एकदम से ध्यान से देखना ही है। प्लस अगर आप Exchange22 पे खेलते हो या फिर दोस्तों आप किसी और ऐसे वेबसाइट में खेलते हो जहां से दोस्तों आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो बट आपको WPL खेलना है, तो ज़रूर ये वीडियो पूरा देखना। आपको दोस्तों WPL के हर एक टीम के बारे में एनालिसिस डिटेल्स में हम लोग करेंगे। इसके बाद IPL होगा, उसका भी हम लोग करेंगे squad analysis, SWOT analysis, team strong कहाँ पे है, टीम वीक कहाँ पे है, कहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, कहाँ पे थ्रेट है, सब कुछ आपको मालूम चलेगा बट सिंपल लैंग्वेज में। ध्यान से वीडियो देखो। और अगर आपको इंटरनेशनल मैचेस खेलना है, डोमेस्टिक खेलना है, देखो ये वीडियो आपको जब मिलेगा ना उसी के साथ मैं कुछ सीरीज कवर कर रहा हूँ, जैसे कि East Africa T twenty cup शायद ही कोई बंदा कवर करे, नवी मुंबई प्रीमियर लीग कवर कर रहा हूँ, और भी ऐसा दो चार सीरीज होगा जो ट्वेल्व टू सेवनटीन एटीन तक चलेगा, हम लोग कवर करेंगे। इसके बाद WPL और IPL भी आने वाला है, उनका भी कवरेज आपको इस चैनल में मिलेगा। तो चैनल में अगर न्यू हो सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों Telegram Channel का लिंक ना मैं सिर्फ डिस्क्रिप्शन में रखता हूँ, क्योंकि देखो कमेंट सेक्शन में कई बार क्या होता है कि कुछ फर्जी कमेंट्स ऐड हो जाते हैं और उससे ना कुछ बंदे मैनिपुलेट होके जाते हैं पेड ग्रुप्स में। कोई पेड टीम नहीं मिलेगा, सब फ्री में मिलेगा। जो मैं खुद खेलता हूँ वही आपके साथ शेयर करता हूँ। आता हूँ इस मैच के एनालिसिस में। देखो मैच तो नहीं दोस्तों, Gujarat Giants के SWOT analysis में, ठीक है। अब देखो Gujarat Giants मैं आपको शुरू में बता रहा हूँ, इनका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है दोस्तों इनके foreign players, match winner Phoebe Litchfield, Beth Mooney, Ashleigh Gardner. इनका जो वीकनेस है वो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, इनका बॉलिंग यूनिट। यहाँ पे आपको फॉरेन लॉरेन चिटेल दिखेगा, जिन्होंने रिसेंटली बहुत अच्छा क्रिकेट खेला, बट ये फॉरेन प्लेयर है, इंडिया में इनका पेस तो नहीं, बट कटर बॉल अगर काम में आया तो सही है, अदरवाइज दोस्तों ये टीम के पास कोई अच्छा बॉलर है ही नहीं, तो यहाँ पे दोस्तों टीम को मुश्किल हो सकता है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं एक एक करके प्लेयर एनालिसिस में। इनके विकेट कीपर कौन है? इनके विकेट कीपर है बेथ मूनी। मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों एक ही विकेट कीपर है जो बेथ मूनी है, और दोस्तों ये डेफिनेटली विकी करते हुए दिखेंगी, बैटिंग भी करेंगी। लास्ट ईयर एक ही मैच खेला था, इंजरी का कुछ कंसर्न था दोस्तों। 82 ओडीआई मैच में जी सॉरी क्या ही बता रहा हूँ, रिसेंट फॉर्म इनका एक 82 आया साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, एक मैच में जीरो किया, मैरिजाना कैप ने इनको आउट किया था, एक में बावन बनाया।
बहुत ही अच्छी टच में जा रही है टी ट्वेंटी आई में। स्टार्ट इनको हर मैच में मिलता है। टी ट्वेंटी क्रिकेट के दोस्तों ये लेजेंड मानी जाती है, हर मैच में रन बनाती है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ ऐड करूंगा, रिसेंटली जो मैंने बेथ मूनी में देखा ना वो है दोस्तों, ये ना थोड़ा अपने स्ट्राइक रेट लेके शायद कंसर्न है, थोड़ा सा ओवर अटैकिंग हो जाती है। बट वीकी सेक्शन में अगर आपको बेथ मूनी मिल जाए तो इनसे बेटर कोई चॉइस नहीं है। इंडिया का ग्राउंड एटलीस्ट दोस्तों इनिशियल मैचेस दो वेन्यू यूज होगा, शुरू के 11 मैच होने वाला है आपको आपका बेंगलुरु में, फिर 11 मैच होगा कहाँ पे दोस्तों, दिल्ली में। अब यहाँ से दोस्तों 9 दिल्ली का मैच होगा ग्रुप लीग का और 2 होगा एलिमिनेटेड फाइनल, ठीक है। अब देखो स्टार्टिंग ऑफ द मैच किसी भी ग्राउंड में हो जाए दोस्तों आपको हाई स्कोरिंग दिखेगा। जितना मैचेस पीछे जाएंगे मतलब 5 6 7 8 जाएगा ना, अगर पिच न्यू यूज हो रहा है तो ठीक है, बट स्टिल एक पिच में जब दो मैच होने के बाद तीसरा मैच से देखना पिच स्लो डाउन होगा। ऐसा लास्ट ईयर भी डब्ल्यूपीएल में देखे थे। स्टार्टिंग ऑफ द टूर्नामेंट आप इनको कैप बना के चलो बेथ मूनी को, बढ़िया होगा आपके लिए, ठीक है। क्योंकि एक तो आपको विकी से पॉइंट्स देंगी, प्लस इनका डेथ में स्पिनर एशले गार्डनर बॉल करेंगी तो ये स्टम्पिंग के भी पॉइंट्स मिलेगा, स्पेशली फील्डिंग फर्स्ट, प्लस आपको बैटिंग तो बेथ मूनी बेस्ट ऑप्शन है। वर्ल्ड क्रिकेट में one of the best T twenty I batter है जो विकेट थ्रो करती नहीं है, ठीक है। मैं स्ट्राइक रेट का बात नहीं कर रहा हूँ, एवरेज का बात कर रहा हूँ। और इनका बैटिंग से एवरेज भी देखो, फर्स्ट इनिंग्स में 40 का एवरेज है, सेकंड इनिंग्स में 57 का। सेकंड इनिंग्स में ये ज़्यादा बेटर करती है, प्लस इनको सेकंड इनिंग्स में विकी का भी पॉइंट्स मिलने वाला है, तो कमाल की चॉइस है, स्पेशली सेकंड इनिंग्स का एफबीसी वगैरह जो भी है। अब आता हूँ बैटिंग सेक्शन में। फीबी लिचफील्ड मेरे हिसाब से इस टूर्नामेंट में दोस्तों लॉरेन उल्वर्ट से आगे खेलना चाहिए। अब देखो एक्सपीरियंस उल्वर्ट के साथ जाएगा। लास्ट ईयर इन्होंने चार मैच में 143 रन भी बनाया था, सही है, बट स्टिल मैं प्रेफर करूंगा फीबी लिचफील्ड। दो रीजन, एक तो Phoebe Litchfield left handed batter है, हाँ बेथ मूनी भी लेफ्ट हैंडेड है तो ऑफ स्पिनर लग जाएगा, हो सकता है, बट स्टिल मैं इन जो right arm medium women's cricket में ज़्यादातर राइट आर्म मीडियम पेसर्स होते हैं तो उनको काउंटर थोड़ा सा ज़्यादा लेफ्ट हैंडेड बैटर कर लेंगी। और मैं प्रेफर करता हूँ फीबी लिचफील्ड, और फीबी लिचफील्ड वन डाउन भी खेल सकती है, तब ओपनर किसी राइट हैंडेड बैटर को इंडिया का डोमेस्टिक का भेज सकता है टीम। प्लस सबसे बड़ा रीज़न है रिसेंटली फॉर्म तो इनका बहुत अच्छा यहाँ पे नहीं दिख रहा है, बट इससे पहले इन्होंने इंडिया में आके बहुत ही अच्छा क्रिकेट खेल के गई गई है दोस्तों फीबी लिचफील्ड, और ये अटैकिंग क्रिकेट ज़्यादा खेलती है। लॉरा उल्वर्ट ना स्लाइटली मुझे लगता है कि स्लो खेलती है कंपेयर टू फीबी। फीबी ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट खेलती है। मैं प्रेफर करूंगा फीबी के साथ जाना, टीम उल्वर्ट के साथ जा सकते हैं। उल्वर्ट लास्ट ईयर बहुत ही अच्छा खेला था, बट रिसेंट फॉर्म इनका भी ओडीआई में देखो तीन जीरो चार, टी ट्वेंटी आई में fifteen fifty eight, low strike rate से सोलह, बेसिकली थोड़ा सा लो है इनका स्ट्राइक रेट। चेजिंग में ये भी देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट इनका रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा है कंपेयर टू चेजिंग, ठीक है, लॉरा वोल्वार्ट का। मैं प्रेफर करूंगा फीबी को। Let's see team किसको खिलाता है। अगर लॉरा वोल्वार्ट को खिलाता है दोस्तों, जिनका बैटिंग फर्स्ट एवरेज है बत्तीस, सेकेंड इनिंग्स एवरेज है तेईस, तो बैटिंग फर्स्ट ये ज़्यादा अच्छी करती है। वहीं पे फीबी लिचफील्ड देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट पच्चीस का एवरेज है, बैटिंग सेकंड छब्बीस का। मैं इनका टी ट्वेंटी करियर का मैं बात कर रहा हूँ, ओवरऑल टी ट्वेंटी करियर, ठीक है। प्रेफर करूंगा किसको, फीबी को। Let's see कौन किसको, टीम किसको खिलाता है। हरलीन देओल ये खेलने वाली है दोस्तों आपको आइदर वन डाउन या फिर टू डाउन। मुझे लगता है वन डाउन खेलेंगे। लास्ट ईयर इन्होंने अच्छा क्रिकेट खेला, आठ मैच में दो सौ दो रन। स्टार्टिंग ऑफ सीरीज का जब स्टार्ट हुआ था ना डब्ल्यू पी एल का, इन्होंने ज़्यादा बेटर क्रिकेट खेला। बट फिर से एक बात, थोड़ा सा स्ट्राइक रेट लेके कंसर्न है। जब तक पावर प्ले में रहेगा दोस्तों ये रन बना जाती है, बट आफ्टर पावर प्ले बड़े शॉट्स थोड़े से कम है इनके पास और डाउन the ground मारेंगे तो आउट हो सकती है। ये एक स्ट्राइक रेट लेके कंसर्न है इनका। रिसेंटली ओडीआई में एक मैच में सतहत्तर था। ओवरऑल अपना करियर देखोगे तो फर्स्ट इनिंग्स में थर्टी सिक्स का एवरेज, जब भी सेकेंड इनिंग्स होता है इनका एवरेज डाउन हो जाता है। तो ये बात याद रखना, हरलीन देओल को आपको लेना है तो फर्स्ट इनिंग्स में टीम में रखना है, जहाँ पे भी रखो बाई करो। सेकेंड इनिंग्स के मुकाबले सेकेंड इनिंग्स में इनका एवरेज बहुत कम होता है, थोड़ा बहुत लेग ब्रेक बॉलिंग कर लेती है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती है, पाँच ओवर में एक विकेट। अब आता हूँ डी हेमलता। दोस्तों लास्ट ईयर इन्होंने अच्छा खेला, आठ मैच तीस का एवरेज एक सौ इक्यावन, बट ट्रस्टेड प्लेयर नहीं है। रिसेंटली टी ट्वेंटी में एक मैच में फिफ्टी सेवन, बाकी चार इनिंग्स फ्लॉप। क्या इनको टीम में रखना चाहिए? मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा, थोड़ा सा इनका बैटिंग ऑर्डर देख लो। हो सकता है कि टीम इनसे ओपन करा दे, वन डाउन फीबी को खिला दे, टू डाउन हरलीन देओल को खिला दे, या फिर Harleen one down two down Phoebe Litchfield. उस कंडीशन में हेमलता अगर ओपन करती है तो सही है, बट मिडिल ऑर्डर में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। फिर से बड़े शॉट्स ही खेलना पड़ेगा इनको मिडिल ऑर्डर में हेमलता को, जो बड़े शॉट्स बेसिकली हर बॉल में घुमाने का कोशिश करेंगी। वेदा कृष्णामूर्ति को नहीं लूँगा, और इन्होंने कुछ ही दिन पहले कमेंट्री भी कर रही थी, ज़्यादा मैचेस नहीं खेला है इन्होंने। त्रिशिता पूजिता अगर देखोगे दस मैच दो सौ इकसठ रन, पाँच ओवर विकेट जीरो, कुछ खास मुझे ऑप्शन नहीं लगा। डोमेस्टिक प्लेयर है, अगर ओपन करती है बात अलग है, मिडिल ऑर्डर में ट्रबल होगा, क्योंकि इनका जो बैटिंग ऑर्डर अगर आप देखते हो ना तो heavily depends on foreign player, कोई इंडियन प्लेयर है ही नहीं इनके पास, ठीक है। जो है एक है हरलीन देओल, जिनको मिडिल ऑर्डर में टीम यूज़ करेगा। बाकी फीबी लिचफील्ड, लॉरा वोल्वार्ट, दोस्तों मोर और लेस दोस्तों देखोगे तो बड़े हिटर भी नहीं है इनके पास मिडिल ऑर्डर में, इंडियन का या फिर फॉरेनर का। एक जो है ना इनके पास पूरा मिडिल ऑर्डर आप घूम लो इनका, ये देख सकते हो। पावर प्ले में तो ठीक है, मिडिल ऑर्डर में Harleen Deol, Ashleigh Gardner, Dayalan Hemalatha, Tishita Pujita, Sneha Rana, Ashleigh Gardner को छोड़ के ना इनके पास कोई बड़ा हिटर नहीं है, ना ही फॉरेन हिटर है मिडिल ऑर्डर में, जो इनका I think एक ट्रबल है। ये बॉलर नहीं होगा, ये ऑलराउंडर होगा। ऑलराउंडर सेक्शन में एशली गार्डनर रहेंगे इनके, जो बेस्ट ऑफ बेस्ट ऑलराउंडर है, बट रिसेंट फॉर्म इनका बहुत खराब था। यहाँ पे ओडीआई में मोस्ट प्रोबेबली लास्ट दो ओडीआई का रिकॉर्ड ऐड नहीं हुआ है, जो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट हो रहा था, जहाँ पे इनका एक मैच में शायद इन्होंने तीन विकेट निकाला और एक मैच में दो निकाला। अच्छा खेला था लास्ट दो ओडीआई में, और सेकंड ओडीआई में इसने बैटिंग से भी पॉइंट्स दिया। अच्छे प्लेयर है, लास्ट ईयर आठ मैच में 204 रन 28 ओवर 10 विकेट, बट आप इनसे ना एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रखोगे। इनका मैच विनिंग नॉक नहीं आया था, बट फैंटेसी के वैल्यू में दोस्तों ये आपको हर मैच में पॉइंट्स देंगी। Both condition must be bowling first ज़्यादा बेटर हो जाएंगी एज कैप्टन, क्योंकि ये बॉल फर्स्ट डेथ में बॉलिंग करेंगी। मैं यहाँ पे एक चीज़ ऐड करूँगा, इंडिया का last OD T twenty I series उठा के देखो जो ऑस्ट्रेलिया आया था इंडिया में, उसमें ना एशली गार्डनर मुझे क्या लगा पता है, इनका जो परफॉर्मेंस रहा है ना बॉलिंग से बहुत ज़्यादा है, और धीरे धीरे दोस्तों ये ना बॉलिंग ऑलराउंडर बन चुकी है मुझे जितना देख के लग रहा है, क्योंकि बैटिंग से इनका मैच विनिंग नॉक लास्ट कब आया था मुझे एकदम से याद नहीं है। मैच विनिंग क्या दोस्तों परफॉर्मेंस भी नहीं आ रहा है। ओडीआई में ठीक है रन बना जाएंगे चालीस पचास, बस टी ट्वेंटी I में दोस्तों इनको I don't know दोस्तों भाई, बट हाँ अच्छी बड़ी शॉट लगाती है, बट रिसेंटली दोस्तों इन्होंने बहुत बढ़िया बैटिंग से परफॉर्मेंस दे नहीं पाया। यस, अगर बॉल फर्स्ट होता है, ये इनका लास्ट दो ओवर आएगा, ऑफ ब्रेक बॉलर है, लास्ट दो ओवर में दोस्तों ये दो तीन विकेट निकाल लेती है। अगर बॉल फर्स्ट होता है तो आप कैप्टन भी बना सकते हो, बट अगर आप देखते हो जो आप टीम के रिस्पेक्ट में दोस्तों सेकेंड इनिंग्स में डिफेंड कर रहा है Gujarat Giants, वैसे में दोस्तों दोस्तों एशले गार्डनर का परफॉर्मेंस और या फिर दोस्तों इम्पैक्ट कितना रहेगा बहुत मुश्किल है, क्योंकि इनका सेकेंड इनिंग्स में टीम जब डिफेंड करता है इनका इम्पैक्ट ना बहुत लेस हो जाता है, स्पेशली पाटा विकेट में दोस्तों। और अगर थोड़ा टर्निंग विकेट हुआ बात अलग, बट हाँ डेफिनेटली अगर सेकेंड इनिंग्स में जब डिफेंड करेगा जीजी, इनको परफॉर्मेंस, इनका जो बॉलिंग है दोस्तों उनका रिदम है वो बहुत लेस हो जाता है। इसका इनिंग्स वाइज बैटिंग से एवरेज देखो, फर्स्ट इनिंग्स में पच्चीस बीस, सेकेंड इनिंग्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। लास्ट ईयर आठ मैच दस विकेट, अट्ठाईस ओवर दो सौ चार रन। स्नेह राणा रिसेंटली अच्छा क्रिकेट खेला, इस टीम से इनका रोल भी रहेगा, मे बी डेथ में भी कर जाए, बट इन्होंने ओडीआई हो या फिर टेस्ट हो बैटिंग से बहुत सारा परफॉर्मेंस किया है। बट जब भी बात आता है टी ट्वेंटीज़ में, आठ मैच में चौंतीस रन सिर्फ, लास्ट ईयर आठ मैच में सिर्फ चौंतीस रन, चौबीस ओवर बॉलिंग से छः विकेट, उतना परफॉर्मेंस नहीं था। इनिंग्स वाइज फर्स्ट इनिंग्स में सात का, सेकंड इनिंग्स में ग्यारह का, तो टी ट्वेंटी में अपना करियर में दोस्तों इनका परफॉर्मेंस बहुत ख़राब रहा है कंपेयर टू ओडीआई और टी ट्वेंटी। फिर से वही बात आया कि दोस्तों स्ट्राइक करने का बाद जब आता है तब दोस्तों थोड़ा सा मुश्किल होता है स्नेह राणा को। कैथरीन ब्राइस अच्छी ऑलराउंडर है, बट ऐसा मुझे लग रहा है कि शायद इन्होंने रिसेंटली जो भी डोमेस्टिक वगैरह खेला है, डब्ल्यू बी बी एल भी खेला है दोस्तों, इनका ना बॉलिंग से परफॉर्मेंस बहुत पहले से बहुत रिड्यूस हो गया। और इंडिया को चाहिए मिड ओवर में एक फॉरेन बॉलर, एटलीस्ट एक तो चाहिए, क्योंकि आप पावर प्ले में दो बैटर को डाल रहे हो, एक एशले को डाल रहे हो, तो एक तो आपको पीछे बॉलिंग डालने वाला प्लेयर चाहिए। इस टीम के पास बॉलर ऐसे ही कमी है, तो दोस्तों मुझे लगता है कैथरीन ब्राइस नहीं खेलेंगी। तरन्नुम पठान खेल सकती है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, हिटिंग करती है लोअर डाउन the ground.
सॉरी लोअर ऑर्डर हिटिंग करती है दोस्तों डाउन द ग्राउंड. बॉलर में से देखो Tanuja Kanwar left arm orthodox last year आठ मैच में सत्ताईस ओवर पाँच विकेट, इसके ऊपर ध्यान रखना। ये इस मैच में ना आपके लिए और इस टूर्नामेंट में जीजी अगर अच्छा करेगा ना, इस प्लेयर के ऊपर ध्यान रखना। जीजी अगर अच्छा करेगा इनको अच्छा करना ही पड़ेगा, अगर इन्होंने ख़राब किया तो मुझे लगता है जीजी इस टूर्नामेंट में भी ख़राब करेंगे, लास्ट टूर्नामेंट जैसा लास्ट में फिनिश करेंगे। मुझे बॉलिंग बहुत वीक दिख रहा है। मेघना सिंह उतना ट्रस्टेड बॉलर है नहीं। शबनीम शकील इंडिया का डोमेस्टिक खेल के आ रहा है, अंडर 19 वगैरह अच्छा क्रिकेट खेला है, राइट आर्म मीडियम है। मे बी टीम दोस्तों इसको कैसे यूज़ करता है देखना पड़ेगा, बट स्टिल पावर प्ले में थोड़ा सा रन कंसीड कर सकती है दोस्तों। वही है इंडिया का जितना भी पेसर है उनके पास पेस थोड़ा सा कम है, तो पावर प्ले में बहुत ज़्यादा स्विंग नहीं मिलेगा डेफिनेटली, क्योंकि बेंगलोर और दिल्ली में मैचेस है तो इनको मुश्किल होना चाहिए logically. Kashvee Gautam right arm medium है, इन्होंने भी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में डिसेंट परफॉर्मेंस किया है, बट स्टिल कितना ट्रस्टेड है प्रिया मिश्रा वगैरह। यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करूँगा, इस टीम का ना परफॉर्मेंस में दो प्लेयर और ऐड होगा, मन्नत कश्यप जिन्होंने रिसेंटली ओडीआई वगैरह में अच्छा बॉलिंग किया, विकेट नहीं मिला बट बॉलिंग अच्छा किया मन्नत कश्यप, और ये लॉरेन चेटल। लेट्स सी ये कैसे परफॉर्मेंस करती है दोस्तों। लेफ्ट आर्म फर्स्ट है, डब्ल्यू बी बी एल में इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, डोमेस्टिक ओडीआई में तीन दो दो तीन एक, इनके ऊपर दोस्तों आरसीबी ने इस बार दाव खेला है। लेट्स सी क्या करती है दोस्तों लॉरेन चिटल, और डेफिनेटली ऐसा मुझे लगता है कि लॉरेन चिटल को इस मैच में खिलाना चाहिए, क्योंकि अगर ये टीम देखोगे इनके टॉप में अगर दो ओपनर खेलती है, हो सकता है यहाँ पे लॉरा उल्वर्ट खेल जाए फीबी लिचफील्ड की जगह। आ, उसके बाद दोस्तों इनका ना दो बॉलर चाहिए होगा जो बॉलिंग करेगा, एटलीस्ट दो बॉलर चाहिए होगा, क्योंकि इनका जो प्लेयर है यहाँ पे कोई ओपनर नहीं है, को, कोई ओपनर इनका बॉलिंग नहीं डाल सकते। तो ऐसे में एशली गार्डनर जो आपको डेथ करते हुए दिखेंगी और दो ओवर उनमें से एक ओवर जरूर पावर प्ले में डालेंगी, प्लस आपको लॉरेन चीटल चाहिए जो पावर प्ले में दो डेथ में दो डालेंगी, क्योंकि इंडियन प्लेयर्स के ऊपर शायद टीम डेथ का रिस्पॉन्सिबिलिटी ना रखे। स्नेह राणा दोनों ऑफ ब्रेक ऑफ स्पिनर शायद डेथ में ना करे, ये मिड ओवर करेंगी। और दो प्लेयर मन्नत कश्यप और तनुजा कन्वर के ऊपर ध्यान रखना, अगर टीम अच्छा करेंगी तो इन दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा करना पड़ेगा। फिलहाल ये रहेगा मेरा कवरेज Gujarat Giants की तरफ। आप कमेंट करके बताओ आपको वीडियो कैसे लगा, और कुछ और भी पॉइंट्स चाहिए तो डेफिनेटली आप कमेंट करके बता सकते हो, नेक्स्ट वीडियो में मैं ऐड कर दूंगा। फाइनल कवरेज डब्ल्यूपीएल का, और अभी इतना सारा सीरीज चल रहा है, एक्सक्लूसिव कवरेज अपनी डेमो टीम शेयर करूंगा टेलीग्राम पे, आपको जुड़ना है टेलीग्राम, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। थैंक यू यस, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे।